आयुष-आहान की मां के आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे। उनके दो मासूमों को साजिद ने जिस हैवानियत से मारा वो अब तक समझ नहीं आ रहा है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। बच्चों से किसी की ऐसी क्या दुश्मनी हो सकती है। हमारे संवाददाता अभय पाराशर आज आयुष-आहान के घर गए, उनकी मां संगीता से बात की, पूरी वारदात को लेकर उन्होंने क्या कहा आपको सुनवाते हैं।
हमला करने के बाद जब साजिद नीचे आ रहा था तो इनकी तरफ देखकर भी इशारा कर रहा था और ऐसा उसने कहा, जैसा कि एफआईआर में लिखा है कि हाँ अब मैंने अपना काम खत्म कर दिया। हम बात करेंगे संगीता जी से। संगीता जी, ये सबसे पहले बताइए, उस दिन आप घर के अंदर मौजूद थी, उस दिन की घटनाक्रम पूरा बताइए, वो कितने बजे घर में आए, आकर क्या हुआ जब दोनों आए?
साढ़े छह बजे आए थे और बोले पैसे भाभी मुझे क्लेचर दे दो। मैंने क्लेचर दे के और उससे कहा, आयुष था कि मम्मी देखो भैया आए हैं क्लेचर लेने। तो हमने कहा तो अपने आप दे दे बेटा। वही दुकान चलाता था बड़ा वाला हमारा, वही दुकान में बैठ के पढ़ाई भी करता था, अपने पेंटिंग वगैरह वहीं बैठ के। तो बोला उसने दिए, बोले मम्मी तुम ही आ जाओ। हम गए दे के और चले, पैसे उसे दे दिए। फिर वो ये बोला कि मैं भी कुछ मदद कर के लिए आया हूँ। तो हमने हाँ बोले ला, बोले कुछ पैसे की ज़रूरत थी। तो हमने कहा
ये किस किस ने बोला? साजिद-जावेद दोनों थे?
हाँ हाँ, साजिद-जावेद। तो बोले कि मुझे पैसे की ज़रूरत थी, पाँच हज़ार की ज़रूरत थी। तो मैं ठीक है। तो हम वहाँ से फ़ोन लेके आए, हमने ना तुरंत फ़ोन ही नहीं किया। तो इन्हें बताया, मुझे बोले कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, आप दे दो उन्हें, दे दो, कोई दिक्कत ना आए, भी दे देंगे लड़का। तो फिर बस इतनी करके और पैसे हमने निकाल के उसे दिए, उसे दे के बस वहीं से वो चला गया यहाँ से। अब पता नहीं, हम अंदर आए, वो लेके हमारे बच्चों को ऊपर चला गया और छोटा वाला हमारा ऊपर ही था। तब तक उसने पंद्रह मिनट में, उसने पंद्रह बीस मिनट में उसने बोले मेरे बच्चों का तमाम कर दिया।
मात्र पंद्रह से बीस मिनट।
हाँ, इतने टाइम लगा। और लतपता के नीचे आया, वो नीचे से तो वो कड़ा खून से लतपत बुला रहा, तू भी आ, तुझे भी मारूंगा चाकू दिखा के। अजीब से उसका रूप था उस टाइम, ऐसा था कि जैसे इसके जुनून कुछ सवार है, अजीब से।
कैसा रूप था, आपने क्या देखा?
और मुझे इतना खौफ लगा, मम्मी और अपने चोट जो बचा उसे लेके बाहर, उसे हमने अंदर से इधर से गेट बंद कर दिया, उसे बंद कर दिया। तो पुलिस को फोन करो
आपको देखकर क्या बोला वो साजिद?
कि आ जा, तुझे भी मारूं, तुझे भी मारूं। वो मार देता मुझे भी अगर हम लोग भागने या देख लीने वहाँ पे ब्लेड लगा हुआ है, आके भाग के आया पीछे मारने मुझे। तो हम भाग गए बाहर, भाग गए हम लोग, मम्मी और बच्चे को अपने लेके बाहर।
संगीता जी, आपके घर के सामने उसकी हेयर सैलून की दुकान है, आप अपना यहाँ पार्लर चलाती हैं और बच्चे वहाँ कटिंग कराते हैं। अब तकरीबन 48 घंटे होने वाले हैं, आपको कोई वजह अब तक समझ में आ पाई कि बच्चों के ऊपर हमला करने की वजह क्या हो सकती है?
भाई तो मुझे जानना है उसे पकड़ के कि आखिर उसने क्यों किया ऐसे, किसने करवाया उससे। हमारे मासूम बच्चों को बेदर्दी से उसने भगा भगा के पूरी छत पे मारा, क्यों मारा, किसने भेजा उसे?
कभी कोई, कभी कोई, क्योंकि आप लोगों का जो काम है, आपका पार्लर है, कभी कोई दुश्मनी, कोई पुराना झगड़ा, कोई?
बस कोई नहीं, मैं हमारा कोई किसी से लेना है।
अच्छा, एक सवाल, एक सवाल और, जैसा कि आप लोगों ने बताया था कि जब साजिद घर में आया तो उसने कहा कि उसकी वाइफ प्रेग्नेंट है, अस्पताल में है।
हाँ, ये
हमने उसकी पत्नी से बात की, सना से, उसका ये कहना है कि वो पंद्रह दिन से अपने मायके में है, ना वो प्रेग्नेंट है, ना वो अस्पताल में भर्ती है।
तो वो साजिश करके आया होगा, मारने के ही में आया और ऐसे तो आया नहीं। मुझे क्या पता है कौन से प्लान से आया, मुझसे तो उसने यही कहा। हमने, हम भी एक माँ है भैया, हर किसी का कोई बात नहीं। मैंने तुरंत इन्हें फोन किया, फोन करके इन्हें बताया, इन्होंने कहा ठीक दे दो बस।
उस दिन से पहले आना जाना था बच्चों के बहाने, या कभी वो घर में आता था?
नहीं नहीं नहीं, हमारे घर में कभी नहीं, कब पहली बार आया था वो, सो वो भी पैसे मांगने बस।
उधर आयुष और आहान के पिता को शक है कि आयुष आहान के मर्डर के पीछे साजिद और जावेद अकेले नहीं हैं, किसी तीसरे शख्स के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया गया है।
बदायूं में मासूम बच्चों की हत्या हुए तकरीबन 48 घंटे होने वाले हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार इन दोनों दरिंदों ने बच्चों को मारा क्यों, बच्चों से दुश्मनी क्या थी, मोटिव अब तक क्लियर नहीं हो पाया है। हमारे साथ दोनों बच्चों के पिता जो हैं वो मौजूद हैं, आयुष आहान के विनोद जी हमारे साथ मौजूद हैं। विनोद ठाकुर जी, तकरीबन 48 घंटे होने वाले हैं, अभी तक आप लोग पुलिस के भी संपर्क में हैं, मोटिव कुछ पुलिस की तरफ से समझ में आया है कि वजह क्या है, क्यों बच्चों को इतनी बेरहमी से मारा है?
अभी पुलिस से ये वजह नहीं मिल पाई मुझे। अब वजह तो जब पता है कि पुलिस जो है कि हमको वो पकड़ा जाए आरोपी, जब आरोपी ही फरार है तो फिर कहाँ से अभी राज खुलेगा? राज तो जब खुलेगा क्योंकि हमें पता चल रहा है कि हमारे और कोई कारण ही नहीं था, या तो किसी ने इससे मिलकर के मरवाया है हमारे बच्चों को, उसे किसी भी प्रकार का भाई वो है सिस्टम होगा उसका कि मरवाने का कारण क्या है, या हमारे घर में सब घर को मारने आया था, पूरा घर लूटने आया था, भाई ये भी हो सकता है। भाई हमको ये चाहिए कि हमारा ये इसमें पूरी जांच बैठा ली जाए कि तब हमको पता चलेगा क्या कारण है हमारे घर में, क्या बच्चों को मारने का क्या उसका सिस्टम था।
तो परिवार भी ये जानना चाहता है कि आखिर दो मासूम बच्चों की जान क्यों ली गई, इतनी बेरहमी से कत्ल क्यों किया गया। पुलिस इस वजह को पता लगाने की कोशिश कर रही है। बदायूं में डबल मर्डर में किस किस एंगल से जांच हो रही है, अब आइए उसकी डिटेल आपको देते हैं। सबसे पहले जो पुलिस है वो ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि 40 घंटे तक जावेद, जो कि अब पकड़ लिया गया है बरेली से, वो कहां कहां पर छिपा था, उसकी मदद किस किस ने की थी। दूसरा जो एंगल है वो ये कि क्या उधार के पैसे बने बच्चों की हत्या की वजह, जिन पैसों के लेन देन का जिक्र हो रहा है इस वारदात में, क्या वही बच्चों की जान लेने के पीछे की वजह बनी है। तीसरा एंगल है, पहले का कोई विवाद या परिवारों में रंजिश तो नहीं थी। हालांकि जो पीड़ित परिवार है वो बार-बार ये कह रहा है कि हमारी कोई रंजिश नहीं थी, हमारा कोई विवाद नहीं था। जावेद भी अभी जो कुछ कह रहा था उसमें यही बता रहा था कि उस घर से हमारे अच्छे ताल्लुकात थे। तो यही पता लगाने की कोशिश पुलिस कर रही है कि ऐसा तो नहीं कि पहले कभी कोई विवाद हुआ हो और इस वजह से बच्चों की जान गई हो। जो चौथा एंगल है वो ये कि किसी राज को छिपाने के लिए बच्चों का मर्डर तो नहीं किया गया, कुछ ऐसी बात तो नहीं थी जो बच्चों को पता थी और खासकर बड़े बेटे को पता थी आयुष को, और इस वजह से जान ले ली गई हो। पांचवा एंगल है, पहले से बनाया था प्लान या कोई फौरी वजह रही, यानी कि पहले साजिश रचकर आया था आ, साजिद और जावेद उनके घर में, या फिर ये आ, जो प्लान था या फिर जो हत्या की गई वो तुरंत कर दी गई, यानी कि तुरंत फौरी वजह इसके पीछे की वजह बन गई।